नमस्कार स्टूडेंट्स, आपका अपने चैनल पर स्वागत और अभिनंदन है। आज का हमारा महत्वपूर्ण कंटेंट व्याकरण से संबंधित है और व्याकरण में हम देखने वाले हैं संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, संधि, समास, उपसर्ग, प्रत्यय, मुहावरे और लोकोक्तियाँ। इन सब महत्वपूर्ण टॉपिक से संबंधित हम ये बात करने वाले हैं। संज्ञा किसे कहते हैं? परिभाषा, किसी स्थान, प्राणी, वस्तु तथा भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के भेद, संज्ञा के तीन भेद होते हैं, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। व्यक्तिवाचक संज्ञा में कौन से आते हैं? जिस संज्ञा शब्द में एक ही व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध हो तो उसे कहते हैं व्यक्तिवाचक। जैसे कोई व्यक्ति का नाम, देश, शहर, नदी, त्योहार और पर्वत, कोई पुस्तक पुस्तक, दशा, समाचार आदि का नाम हो, जैसे रमेश, बाजार, जयपुर, गंगा, हिमालय, दीपावली, रामायण आदि। जातिवाचक संज्ञा में जिस संज्ञा शब्द से किसी जाति या वर्ग के संपूर्ण प्राणियों, वस्तुओं, स्थान आदि का बोध हो तो उसे कहते हैं जातिवाचक संज्ञा। जैसे बंदर है, गाय, पुस्तक, नदी, नगर, शहर, गांव आदि। भाववाचक संज्ञा जिस संज्ञा शब्द से प्राणियों या वस्तुओं के गुण, धर्म, दशा, कार्य, स्वभाव आदि का बोध हो तो उसे कहते हैं भाववाचक। जैसे मित्रता, पशुता, बुढ़ापा, बचपन, गौरव, सरलता आदि की बात हो तो उसे कहते हैं भाववाचक संज्ञा। नेक्स्ट अपना टॉपिक है वो है सर्वनाम। सर्वनाम संज्ञा के स्थान पे प्रयोग किए जाने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सबका नाम, सर्वनाम का अर्थ है सबका नाम। ये शब्द सभी नामों यानी संज्ञा शब्दों के लिए प्रयुक्त किए जाते हैं। और सर्वनाम के कितने भेद हैं देखो, पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, संबंधवाचक, प्रश्नवाचक और निजवाचक। पुरुषवाचक जिस सर्वनाम शब्दों में प्रयोग करने वाला, सुनने वाला या उसके विषय में चर्चा की जाए जिसके स्थान पर किया जाता है उसे पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। सर इसमें तीन प्रकार के होते हैं, जैसे उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। तो उत्तम पुरुष में कौन कौन से शब्द आएंगे? जैसे मैं, हम, हम, हमारे, हम सब लोग, मेरा, हमने, हमें, ये शब्द हैं, ये उत्तम पुरुष में आएंगे। और मध्यम पुरुष में जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग जो सुनने वाले हैं उनके लिए किया जाता है तो उन्हें मध्यम पुरुष कहेंगे। जैसे तुम, तुमने, तुम्हारा, तुमको या आप, आपने आदि शब्द यूज होते हैं। अन्य पुरुष में जिसके बारे में बात की जाए या कुछ लिखा जाए उसके नाम के बदले में प्रयुक्त होने वाले शब्द हैं वो अन्य पुरुष कहलाते हैं। जैसे यह, वह, वे लोग, उन्हें आदि। निश्चयवाचक, जिनमें कोई निश्चयता हो, ये मेरी पुस्तक है, ये मेरा घर है, निश्चय है इसमें। अनिश्चय, जहाँ कोई निश्चय नहीं हो, जैसे कोई, कुछ, कहीं। संबंधवाचक, जहाँ कोई संबंध दर्शाया जा रहा हो। शब्द किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान से ज्ञात हो गए उसे आपस में संबंध क्या है। जो सोएगा सो खोएगा, जैसा बोओगे वैसा काटोगे, जिसकी लाठी उसकी भैंस, आपस में संबंध रिलेट हुआ, संबंध बताया गया। प्रश्नवाचक सर्वनाम, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग उस प्रश्न पूछने के लिए होता है तो उसे कहते हैं प्रश्नवाचक। जैसे कौन, क्या, किसने, आज तुम्हें क्या चाहिए, प्रश्न पूछा गया है। वहाँ दरवाजे पे कौन खड़ा है, कौन प्रश्नवाचक है। कल तुम किसके बात कर रहे थे, तो किस, ये जो किस से है ये प्रश्न बना रहा है। निजवाचक, ऐसे सर्वनाम जिनका प्रयोग वक्ता, लेखक अपने लिए करता है तो उसे कहते हैं निज। आप, अपना, स्वयं, खुद आदि। मैं अपनी पुस्तक पढ़ रहा हूँ, अपना काम खुद ही कर लूँगा, इसमें निजवाचक शब्द है, सर्वनाम है। विशेषण, शब्दों की विशेषता बताना सर्व जो विशेषण कहलाता है। संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताने वाले शब्दों को विशेषण कहते हैं। जैसे गुणवाचक, संख्यावाचक, परिणामवाचक, संकेतवाचक, चार प्रकार के विशेषण हैं। गुणवाचक विशेषण, ऐसे शब्द जो किसी संज्ञा सर्वनाम के गुण बताएं, दोष बताएं, रंग रूप के बारे में बात करें, स्वभाव या दशा के बारे में बात करें तो उसे कहते हैं गुणवाचक विशेषण। जैसे कोई अच्छा है, भला है, बुरा है, दानी है, सुशील है, गुण भी बता सकता है, दोष भी बता सकता है। रंग जैसे काला, गोरा, सफेद, आकार बता सकता है, छोटा बड़ा, सुडौल, अंडाकार, और स्वाद कड़वा, मीठा, गंध खुशबूदार या अखुशबूदार या असुगंधित या सुगंधित, बदबूदार, जो भी है। स्पर्श संबंधी कठोर है, नरम है, चिकना है, काला, नया है, पुराना है, ताज़ा है आदि। काल से संबंधित यानी समय से संबंधित, नया है, पुराना है, प्राचीन है, नए आधुनिक है। अवस्था जैसे बुढ़ापा, युवा, किशोर अवस्था, जवान, गरीब आदि।
संख्यावाचक में संख्या का ज्ञान हो, संख्या, कर्म, गणना आदि का बोध हो, जैसे निश्चय संख्या एक दूसरा, एक दूसरा, तीसरा, चौथा, चौगुना, ऐसे। अनिश्चय में कई, कुछ, बहुत, सब आदि। परिणामवाचक, इसमें परिणाम का हो, जैसे वस्तु, पदार्थ, जगह आदि की मात्रा, तोल, माप आदि का हो तो वे परिणामवाचक विशेषण हैं। इसके भेद जैसे दो लीटर, पाँच किलो, तीन मीटर। अनिश्चय में जैसे थोड़ा, बहुत, कम आदि। संकेतवाचक विशेषण जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग संकेत के लिए किया जाता है, जैसे पुरुषवाचक और निश्चयवाचक सर्वनाम के अलावा अन्य सर्वनाम जब किसी संज्ञा के पहले आते हैं तब वे सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। वे किसान, हम सब विद्यार्थी, ये लड़का आदि। सार्वनाम, सर्वनाम तथा सार्वनामिक विशेषण में अंतर क्या है? तो जिन शब्दों या जिस सर्व जिस सर्वनाम शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है उन्हें सर्वनाम कहते हैं, परंतु जब कोई सर्वनाम संज्ञा से पहले प्रयुक्त होता है और संज्ञा की विशेषता बताता है तो उसे सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। जैसे वह कहाँ गया, ये तो सर्वनाम हुआ, सार्वनामिक विशेषण हुआ कि वह लड़का कहाँ गया, वह बाहर से आया है, और सार्वनामिक विशेषण में हो गया कि वह छात्र बाहर से आया है। इनमें देख सकते हैं आप। क्रिया, नेक्स्ट अपना टॉपिक होगा वो होगा क्रिया। जिन शब्दों से किसी कार्य का करना या होना पाया जाता तो उसे क्रिया कहते हैं। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं, जैसे पढ़ना, लिखना, बैठना, सो जाना आदि। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। धातु में ना जोड़कर क्रिया को सामान्य रूप बना बनता है, जैसे पढ़ में पढ़ ना जोड़ दिया, लिख में लिख ना जोड़ दिया, उठ में उठना, बैठना आदि। क्रिया के भेद, कर्म के आधार पर क्रिया के भेद हैं दो, अकर्मक और सकर्मक। अकर्मक क्रिया कौन सी होती है? जिस क्रिया का फल केवल कर्ता पे ही पड़ता है तो उसे कर्म की वहाँ संभावना नहीं होती, इसलिए उसे कहते हैं अकर्मक। जिस क्रिया का फल केवल कर्ता पर ही पड़ता है और कर्म की वहाँ कोई संभावना नहीं हो तो उसे कहेंगे अकर्मक। रिया हंस रही है, सदा दौड़ रही है, निकिता सो रही है, तो यह अकर्मक क्रिया। अकर्मक क्रिया में दौड़ना, डरना, सोना, हंसना, जागना, उछलना आदि। सकर्मक क्रिया, जिस क्रिया का फल कर्म पे पड़ता हो उसे कहते हैं सकर्मक। जैसे पूनम पुस्तक पढ़ रही है, प्रियंका चित्र बना रही है। पुस्तक पूनम क्या पढ़ रही है? पुस्तक पढ़ रही है। पुस्तक कौन पढ़ रही है? पूनम पढ़ रही है। प्रियंका क्या बना रही है? चित्र बना रही है। तो इसमें क्रिया का जो फल है वो कर्म पे पड़ रहा है। सकर्मक क्रिया के दो भाग होते हैं। एक सकर्मक क्रिया जिस वाक्य में क्रिया के साथ एक कर्म प्रस्तुत हो उसे एक कर्म क्रिया कहते हैं। जैसे अजय खाना खा रहा है। द्विकर्मक जैसे जिसमें दो कर्म प्रयुक्त हो, जैसे अध्यापक छात्रों को हिंदी पढ़ा रहे हैं। प्रयोग और संरचना की दृष्टि से क्रिया, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणा प्रेरणार्थक क्रिया। माँ ने बेटे से पानी मंगवाया, सरपंच ने गांव में तालाब बनवाया। अवयव, नेक्स्ट टॉपिक अवयव है। ऐसे शब्द जिनका लिंग, वचन, काल और पुरुष कारक के अनुसार नहीं बदलता तो उसे कहते हैं अवयव या अविकारी शब्द। जिनका लिंग है वचन, काल, पुरुष एवं कारक। अवयव के भेद, अवयव के पांच भेद होते हैं। क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मय बोधक और निपात। क्रिया विशेषण जैसे कछुआ धीरे धीरे चल रहा है, मंदिर के पास मेरा घर है, यानी जिसमें वह अवयव जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें कहते हैं क्रिया विशेषण। यानी कछुआ कैसे चल रहा है? धीरे धीरे चल रहा है। मंदिर के पास घर कहाँ पे है? मंदिर के पास रोहित सुबह से पढ़ रहा है। कौन पढ़ रहा है? खुशबू ने बहुत मेहनत की है। तो ये क्रिया विशेषण अवयव है। कालवाचक, विक्रम कल जाएगा, विक्रम कल आएगा, निकिता प्रतिदिन व्यायाम करती है, समय से संबंधित है। स्थानवाचक, खुशी बाहर बैठी है, मंदिर के सामने मेरा घर है, स्थान जगह को बताया जा रहा है। परिणाम वाचक क्रिया विशेषण जैसे राजेश बहुत पढ़ती है, नीतू कम बोलती है, प्रियंका ने बहुत मेहनत की है, थोड़ा दूध और ले लो। तो इसकी आप पीडीएफ भी डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। अब हम करेंगे संधि। संधि के कितने प्रकार होते हैं। संधि शब्द संधि सम प्लस धि योग से बना शब्द होता है संधि। सम का अर्थ है पूर्णता और धि का अर्थ है धारण करना, यानी शब्द जो पूर्णता धारण कर ले, इस योग अथवा मेल हो जाए उनका। परस्पर परिभाषा, दो ध्वनियों या वर्णों का मेल, दो ध्वनि मिल जाए या दो वर्ण मिल जाए तो उत्पन्न ध्वनि विकार या परिवर्तन को कहते हैं संधि। जैसे देव प्लस इंद्र, देवेंद्र, इसमें ए और ई मिले हैं और ए बना है। किसी भी संधि युक्त शब्द को मूल रूप में लिखना संधि विच्छेद कहलाता है। जैसे जगदीश को लिखा जगत प्लस ईश। संधि के भेद जब देखें तो तीन प्रकार के होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। संधि के तीन भेद, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। स्वर संधि में दो स्वरों के मेल से ध्वनि में विकार या परिवर्तन होता है तो उसे कहते हैं स्वर संधि, दो स्वरों के मेल से। जैसे दीर्घ संधि, दो स्वरों के मेल, परस्पर मेल ए प्लस ए या आ मिल जाए तो बन जाए आ, छोटी ई और बड़ी ई मिलके अगर बड़ी ई बना लेते हैं, छोटा ऊ और बड़ा ऊ मिलकर बड़ा ऊ बना लेते हैं, तो ये हो गई स्वर संधि। जैसे एक दो हम इसका उदाहरण देख लेते हैं। अन्न प्लस अभाव, अन्न का अभाव, ए ए मिलके आ बने, भोजन प्लस आले भोजनालय। ऐसे विद्या प्लस अर्थी विद्यार्थी, और कवि कविता प्लस अवली कवितावली, कारा प्लस आगार कारागार, मुनि प्लस इंद्र मुनींद्र, गिरी प्लस ईश गिरीश, यति प्लस इंद्र यतीन्द्र, भानु प्लस उदय भानुदय। इसमें उ और उ, छोटा उ दो मिलकर बड़ा उ बना रहे हैं, भानुदय। लघु प्लस उर्मी लघुर्मी, इसमें भी उ मिलकर सरयू प्लस उर्मी सरयूमी। गुण संधि, गुण संधि में भिन्न स्थानों से उच्चरित स्वरों के बीच संधि से एक नया स्वर उत्पन्न हो जाए तो वह गुण संधि है। जैसे आ प्लस ई मिलकर ए बना लें तो इसका उदाहरण देख लेते हैं। जैसे सौ प्लस इच्छा स्वेच्छा में, नर प्लस ईश नरेश, महा प्लस इंद्र महेंद्र, ये गुण संधि के उदाहरण हैं। वृद्धि संधि, वृद्धि संधि का निर्माण होने के कारण वृद्धि संधि कहते हैं इसे। वृद्धि स्वरों का निर्माण होने से, जैसे आ प्लस ओ या आ प्लस ए बड़े एनक वाला ए बन जाएगा और ओ प्लस आ प्लस ओ मिलने से औ बन जाएगा। शुभ प्लस एसी शुभेशी, तथा प्लस एव तथैव।
परम प्लस ऐश्वर्य परमेश परमेश, महा प्लस महिषु, परम प्लस ओजस्वी परमोजस्वी, वन प्लस औषधि वनौषधि, महा प्लस औषधि महोषधि। यण संधि, यण संधि में आप देख सकते हैं ई प्लस अन्य कोई भी स्वर, जैसे फिर यह बन जाए, वह बन जाए, र बन जाए, जैसे अति प्लस आचार अत्याचार, वी प्लस अव व्यय, प्रति प्लस उपकार प्रत्युपकार, इसमें ई प्लस उ मिलकर यू बना है। प्रति प्लस एक प्रत्येक, ई प्लस ए मिलकर नारी प्लस उचित नारियोचित। अयादि संधि, अयादि संधि में ए बड़ा ए यानी ऐ, ए ऐ ओ औ के बाद कोई भिन्न स्वर आ जाए तो ऐ आई और औ आओ हो जाता है, तो उसे कहते हैं अयादि संधि। जैसे इसका उदाहरण देख लेते हैं, चे प्लस एन चयन, नो प्लस एक नावक। इसमें किस तरीके से स्वर जुड़ रहे हैं, नो प्लस एक नावक, ए प्लस ए मिलकर आप आय बना लेते हैं। गो प्लस इस गवीस। व्यंजन संधि, एक व्यंजन किसी दूसरे व्यंजन अथवा स्वर से मेल कर लेते हैं तो ध्वनि में विकार हो जाता है, उसे कहते हैं व्यंजन संधि। यानी स्वर के साथ व्यंजन या व्यंजन आपस में मिल जाए, जैसे दिगंबर, दिक प्लस अंबर दिगंबर, क व्यंजन है और अ स्वर है, बना दिया ग दिगंबर। वाक प्लस ईस वागीस, इसमें क व्यंजन है, ई स्वर है और व्यंजन बना दिया, तो इसे कहेंगे व्यंजन संधि। प्राक ऐतिहासिक, दिक प्लस गज दिग्गज, वाक प्लस जल। विसर्ग संधि, संधि का तीसरा रूप है विसर्ग संधि, और इसके डॉट ये पहचान होती है, स्वर या व्यंजन के मेल से ध्वनि में विकार होता है तो उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे विसर्ग लग जाए, ए हो और बाद में ए हो तो दोनों का विकार ओ हो जाता है। जैसे मन प्लस अविराम मनोविराम, मन प्लस अविराम मनोविराम, यश प्लस अभिलाषा यशोभिलाषा, अतः प्लस एव अतएव, यश प्लस इच्छा यच्छा।
समास, समास किसे कहते हैं? समास शब्द की उत्पत्ति सम प्लस हास के योग से हुई है। समास का अर्थ है पूर्णतः आस का अर्थ निकट आना, तो समास शब्द का अर्थ है संक्षिप्त करना, छोटा करना। दो या दो से अधिक शब्दों के मेल के संयोग को समास कहते हैं। इस मेल में विभक्ति चिन्हों का लोप हो जाता है, तो यहाँ समास और संधि दोनों में आप अंतर कर पा रहे होंगे। जल में मग्न, जलमग्न, दाल और रोटी, दाल रोटी। समस्त पद, समासिक पद दो या दो से अधिक पदों के मेल से बना एक ही पद। समस्त पद में दो पद होते हैं, जैसे पूर्व पद और उत्तर पद। पहले वाले पद को पूर्व पद कहते हैं और दूसरा जो पद होता है उसको कहते हैं उत्तर पद। समास विग्रह कैसे करते हैं देखें, समस्त पद को विभाजित कर पदों को अलग अलग करने की क्रिया या जो रीति होती है उसे कहते हैं समास विग्रह। जैसे गंगा जल को गंगा और जल में, गंगा पूर्व पद है और जल उत्तर पद है, यानी गंगा जल, गंगा का जल। समास विग्रह करेंगे तो इसको कर देंगे गंगा का जल। सिर दर्द, इसमें सिर और दर्द, सिर में दर्द, सीता राम, सीता और राम, सीता और राम। नवरत्न, नवरत्न जो कि पूर्व पद है, रत्न उत्तर पद है, नौ रत्नों का समूह। समास के छह भेद होते हैं। अव्ययभाव समास जिसमें पहला पद होता है वो प्रधान होता है अव्ययभाव समास में। तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है। पहला पद और दूसरा पद ऊपर देख लिया हमने। तत्पुरुष समास में दूसरा पद प्रधान होता है। कर्मधारी समास में दूसरा पद प्रधान होता है। विशेषण विशेष्य, उपमेय और उपमा, इनका मेल होता है। द्विगु समास पहला पद संख्यावाची होता है और दूसरा पद प्रधान होता है द्विगु में। द्वंद्व समास में दोनों पद प्रधान होते हैं। कौन से समास में दोनों पद प्रधान होते हैं? द्वंद्व समास में। बहुव्रीहि समास में अन्य पद प्रधान होता है, ना पहला होता है ना दूसरा होता है ना दोनों होते हैं, बल्कि अन्य पद प्रधान हो जाता है इसमें। तो अव्ययभाव समास का एक दो उदाहरण देख लेते हैं। जिस समास का पहला पद अवयव हो और वह अव्ययभाव समास कहलाता है, इसमें पहला पद है वो प्रधान होता है, ये ऊपर हमने देख लिया। जैसे आजीवन, जीवन भर, आमरण यानी मरण तक, प्रतिदिन अव्ययभाव समास होगा। प्रतिदिन का मतलब हर दिन, भरपेट, बेखबर, यथासंभव, यथाशक्ति, घर घर, रातों रात, आजन्म, ये सब अव्ययभाव समास के उदाहरण है। तत्पुरुष समास, जिस समास का पहले पद की विभक्ति का लोप और दूसरा पद प्रधान हो जाए तो उससे कहते हैं तत्पुरुष समास। जैसे कर्ता का कर्ता व संबोधन कारक को छोड़कर शेष सभी में विभक्ति लोप होने के कारण उन्हीं छह कारकों के आधार पर तत्पुरुष समास में छह भेद भी हैं।
तो मुंह तोड़, गगनचुंबी, शरणागत, ये आप देख सकते हैं। युद्ध भूमि, देश निकाला, पथ भ्रष्ट, पथ से भ्रष्ट, नेत्रहीन, नेत्र से हीन। कर्मधारय समास, कर्मधारय समास में जिस समास में दोनों पदों के बीच विशेषण और विशेष्य, उपमान और उपमेय का संबंध हो, उसे कर्मधारय कहते हैं। जैसे महापुरुष, महान है जो पुरुष, पीताम्बर पीला है जो अंबर, प्राण प्रिय, प्रिय हैं जो प्राण, मंद बुद्धि जिसकी बुद्धि है मंद, चंद वदन चंद्रमा के समान वदन, कमल नयन कमल के समान नयन, विद्या विद्यानुरूप विद्या धन यानी विद्या रूपी धन। द्विगु समास संख्यावाचक शब्द हो जिसमें पहला पद संख्यावाची हो और दूसरा पद हो प्रधान हो। तो त्रिभुज तीन भुजाओं का समूह, नवरत्न नवरत्नों का समूह, त्रिमूर्ति तीन मूर्तियों का समूह, शताब्दी सौ सौ सब अब्द यानी वर्षों का समूह, पंचरात्र पांच रात्रियों का समार, सप्तऋषि सात ऋषियों का समूह। अब इसमें संख्यावाची समस्त पद में यदि अन्य पद प्रधान हो जाए तो वह बहुव्रीहि समास हो जाता है। जैसे दशानन, इसमें दस हैं जिसके आनन यानी जिसके सिर हैं दस, रावण। चतुर्भुज जिसकी चार हैं भुजाएं अर्थात विष्णु जी। द्वंद्व समास, जिस इस समास में दोनों पद प्रधान होते हैं, जैसे रात दिन, सीता राम, दाल रोटी, माता पिता, हानि लाभ, जीवन मरण। बहुव्रीहि समास, जिस समास में दोनों पदों का अर्थ न लेकर अन्य अर्थ है वो ग्रहण किया जाता है, अन्य पद है वो प्रधान हो जाता है। घन श्याम, घन जैसा श्याम अर्थात श्री कृष्ण। गंगाजल, गजानन, गज के समान आनंद यानी गणेश। हंस वाहिनी, हंस पर वाहन करने वाली, सवार कर सवारी करने वाली माँ सरस्वती। महावीर, महान है जो वीर हनुमान जी। तिरंगा, तीन रंगों का है जो भारतीय राष्ट्रीय ध्वज। नीलकंठ, नीला है जिनका कंठ शिव जी। कर्मधारी और बहुव्रीहि समास में आप थोड़ा अंतर कर सकते हैं किस तरीके से है। उपसर्ग, उपसर्ग कौन से शब्द होते हैं? तो उपसर्ग जो पहले लगते हैं, वे शब्दांश जो किसी शब्द के पहले जुड़कर उसका अर्थ बदल देते हैं उसे कहते हैं उपसर्ग। जैसे सुयोग, सुयोग उपसर्ग के भेद हैं। हिंदी भाषा में मुख्यतः तीन प्रकार के उपसर्ग हैं, संस्कृत के, हिंदी के और विदेशी। तो संस्कृत के अति प्रिय, प्रिय में जब अति जुड़ गए तो अति प्रिय हो गए। अधि अधिकार, अनु अनुकरण, अप अपमान, ये अपयश अपमान, अपि अपितु, संस्कृत के उपसर्ग। फिर हिंदी के उपसर्ग, काज में अ जुड़ गया, अकाज हो गया। विदेशी जैसे अलविदा, विदा में जब अल जुड़ गया तो अलविदा हो गया। पर्यावरण, परि प्लस आवरण आ, वरण मूल शब्द है इसमें, पर्यावरण हो गया। उपाध्यक्ष, उप प्लस अधि प्लस हक्ष, अक्ष वो मूल शब्द है। प्रत्यय, प्रत्यय शब्द के बाद में जुड़ता है। वे शब्दांश जो किसी मूल शब्द में बाद में लगकर या उसके अंत में लगकर अर्थ में परिवर्तन कर देते हैं, नए शब्दों का निर्माण करते हैं, प्रत्यय कहलाते हैं। जैसे झूल प्लस आ झूला, पढ़ प्लस आकू पढ़ाकू, आकू की जो ध्वनि आ रही है पढ़ाकू आकू जो ध्वनि है बाद में जो शब्द शब्दांश जुड़ा है हिंदी प्रत्यय में कृत्य और उदित प्रत्यय, द्वित प्रत्यय और कृत प्रत्यय। कृत प्रत्यय में वे प्रत्यय जो धातु अथवा क्रिया के अंत में लगकर नए शब्दों की रचना करते हैं, जैसे कृत प्रत्यय कहलाते हैं। लेखक, गायक, पाठक, नायक, चालाक, वाचक, तैराक, चालाक, लड़ाकू, पढ़ाकू, अक, आख और आकू। अक्कड़, भुलक्कड़, भूल प्लस अक्कड़, पीय प्लस अक्कड़, घूम प्लस अक्कड़। द्वित प्रत्यय इसमें क्रिया को छोड़कर संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि में जुड़कर नए शब्द बनाते हैं, उन्हें द्वित प्रत्यय कहते हैं। जैसे सुनार, लुहार, कुम्हार, माली, तेली, गाड़ी वाला, वाला, गाड़ी प्लस वाला, आहट, कड़वाहट, कड़ प्लस आहट, सुंदरता, सुंदर प्लस ता, आपा, मोटा आपा। विदेशी भाषा के प्रत्यय। मुहावरे और लोकोक्तियाँ, कुछ मुहावरे और लोकोक्तियाँ और देख लेते हैं किस तरीके से मुहावरे और लोकोक्तियाँ हमारे आम जीवन को प्रभावित करते हैं।
मुहावरे और लोकोक्तियों में अंतर क्या है, ये देखते हैं। सबसे पहले मुहावरा अरबी भाषा का शब्द है, जबकि लोकोक्ति हिंदी भाषा का शब्द है। मुहावरा एक वाक्यांश होता है, जबकि लोकोक्ति अपने आप में पूर्ण वाक्य होती है। मुहावरा भाषा की लक्षणीयता को दर्शाता है, जबकि लोकोक्ति समाज के भाषाई इतिहास को व्यक्त करती है। मुहावरे में लिंग, वचन, काल आदि के अनुसार कुछ परिवर्तन आ जाता है, जबकि लोकोक्ति के वाक्य में प्रयुक्त होने पर भी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं आता। तो मुहावरे देखते हैं। सबसे पहले ऐसे वाक्यांश जो सामान्य अर्थ का बोध कराकर किसी विलक्षण अर्थ का बोध कराएं, मुहावरे कहलाते हैं। तो पाठ्य पुस्तक के जो मुहावरे हैं अपने, उनको देखते हैं। हारिल की लकड़ी होना, सदा साथ रहना, मन में चक्री होना, मन अस्थिर होना, राजनीति पढ़ आना यानी छल कपट सीख जाना, हरा ही हरा सूझना यानी सब कुछ अच्छा ही दिखाई देना, काल को हाकला मृत्यु का भय दिखना, काल कलव होना, मारा जाना, हंसी उड़ाना, कमियों पे हंसना, आंखें चार होना, प्रेम हो जाना। लोकोक्तियाँ, लोक में प्रचलित उक्ति को उक्ति या जो कथन होता है, समाज में प्रचलित लोगों में जो प्रचलित उक्ति और कथन होता है उनको कहते हैं लोकोक्ति, और लोकोक्तियों को कहावत भी कहा जाता है। इनको आप देख सकते हैं। नेक्स्ट अपना टॉपिक होगा वो लेखन विधि पर होगा, जिसमें हम विज्ञापन लिखना सीखेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट और महत्वपूर्ण जानकारी के साथ, तब तक थैंक्स।